कहते हैं कि Lalu प्रसाद यादव पूरी तरह से Bihar की राजनीति को पढ़ते समझते और उस पर अपनी प्रतिक्रिया भी देते हैं। Bihar की राजनीति को अगर अच्छी तरह से समझने वाले कुछ लोगों का नाम शॉर्टलिस्टेड किया जाए तो उसमें Lalu प्रसाद का नाम पहले नंबर पर आएगा। लेकिन नीतीश कुमार भी कम नहीं है। लेकिन इन सारी बातों के बीच Lalu प्रसाद ने 12 घंटे में पूरा Bihar का गेम ही पलट दिया है। आपको पता है कि Bihar में उपचुनाव हो रहे हैं और उस उपचुनाव को लेकर के धावा-धावी पर हमने आपको खबरों में बताया भी था कि किस तरह से Lalu प्रसाद को पटना लाया गया, जबकि ये कहा जा रहा था कि Lalu प्रसाद चुनाव में नहीं आ पाएंगे। डॉक्टरों ने उन्हें सलाह नहीं दिया है दिल्ली छोड़ने का। वहीं ये भी बातें कही जा रही थी आरजेडी की तरफ से कि Lalu प्रसाद आएंगे और चुनाव प्रचार करेंगे, लेकिन अचानक से इस कार्यक्रम को एक तरह से समझिए तो रद्द ही कर दिया गया था। पर जिस तरह के माहौल बने और स्थितियां जिस तरह की हुई, खुद तेजस्वी यादव दोनों ही क्षेत्रों में कैंप करके जब देखा कि Lalu प्रसाद के बिना अब पार पाना मुश्किल है, तो उन्होंने Lalu प्रसाद से गुहार लगाया और Lalu प्रसाद धावे दौड़े हुए पटना पहुंचे। पटना पहुंचते ही Lalu प्रसाद ने अपनी जो शैली है उस शैली में शुरुआत कर दी। सबसे पहले तो उन्होंने कांग्रेस, जो कि उनके खेमे से बाहर होकर के उनके विरोध में अपने उम्मीदवार उतारी थी, हमला वहीं से शुरू किया और एक चर्चा का विषय ही मोड़ दिया। साफ तरीके से उन्होंने जिस तरह से भक्त चरणदास पर पूछे गए सवाल के जवाब में, आप ये मत समझ लीजिएगा कि Lalu प्रसाद ने यूं ही बोल दिया, उसके पीछे Lalu प्रसाद की बड़ी रणनीति होगी और ऐसी रणनीति वो पहले भी कर चुके हैं। Lalu प्रसाद का नाता शब्दों के मर्यादा को तोड़ने और विवादों से बहुत बड़ा गहरा रहा है। जैसे ही उन्होंने भक्त चरणदास पर पूछे गए सवाल पर अपनी प्रतिक्रिया दी कि लगता है कि आप भारतीय जनता पार्टी के साथ भीतर ही भीतर साठगांठ कर रहे हैं, उन्होंने कहा भक्त चरणदास पर जो शब्द कहे वो आपको पता है। इसके बाद कांग्रेस पूरे खुल करके मार्केट में आ गई और अब इन सारी बातों को ले करके और इस चर्चा को छेड़ करके दिल्ली से पटना आए Lalu प्रसाद ने पटना आकर के कई तरह की बातें कही, जिसमें उन्होंने साफ तरीके से जो तेज प्रताप यादव अलग थलग नजर आ रहे थे उन्हें साधने का एक नया हथकंडा अपना लिया, क्योंकि Lalu प्रसाद को पता था कि तेज प्रताप यादव पिता पर हुए हर हमले का जवाब देंगे, चाहे वो जिस खेमे में रहें, जिस जगह रहें। और उनके हमला करते ही एक बात तय हो जाएगा कि लोगों को ये कहने में Lalu प्रसाद को सुविधा मिल जाएगी कि कहीं भी कोई परिवार में टूट नहीं हुआ है। ये दाव Lalu प्रसाद का लह गया। और जैसे ही कांग्रेस ने Lalu प्रसाद पर हमला शुरू किया, तेज प्रताप यादव की टीम पूरी मुस्तैदी के साथ खड़ी हो गई।
और उसने कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। साफ तौर पे लाल Lalu प्रसाद के अगेंस्ट में, Lalu प्रसाद के खिलाफ बोले गए कांग्रेस के एक एक शब्द का जवाब देने के लिए तेज प्रताप की टीम तैयार हो गई। हमने स्पष्ट तरीके से देखा कि किस तरह से तेज प्रताप यादव की टीम पूरी एकजुट होकर के कांग्रेस को लगातार, जब ये उनसे सवाल पूछा गया कि आप आरजेडी में हैं या नहीं हैं, तो उनका सीधे कहना था कि हम Lalu प्रसाद के साथ हैं और Lalu प्रसाद पर होने वाले हर हमले का हम जवाब बड़ी माकूल होकर के और बड़ी मुस्तैदी के साथ देंगे। साफ तौर पे ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं जो डूबती नाव थी उसे Lalu प्रसाद ने बाहर निकाल लिया है। जहां एक तरफ Lalu प्रसाद के खिलाफ नीतीश कुमार पर हमले तेज हो गए हैं तेज प्रताप यादव की टीम द्वारा, वहीं कांग्रेस को भी खुला चुनौती दे दिया गया है कि उन्हें जो करना है करें, लेकिन Lalu प्रसाद पर एक भी शब्द बोले जाने पर उनका जवाब उनके तरफ से मिलेगा और यहाँ तक कि हम छोड़ने वाले नहीं हैं। वहीं आपने सुना ही होगा कि किस तरह से पंचनामा में संपादक नमन मिश्रा जी ने इस पूरे कवायद को, पूरी रणनीति को, किस तरह की रणनीति थी जिसके कारण Lalu प्रसाद को Bihar आना पड़ा और Bihar आकर के खुद मोर्चा संभालना पड़ा, आप पंचनामा में देख सकते हैं। पंचनामा में उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा है कि किस तरह से तेजस्वी यादव को चक्रव्यूह में घेरने की तैयारी चल रही थी। हालांकि एक बात तय नजर आ रहा था कि जिस तरह से महाभारत में आपने देखा होगा कि अभिमन्यु को चक्रव्यूह में तो घेर लिया गया था, अर्जुन बचाने नहीं आए, लेकिन इस चक्रव्यूह में जैसे ही तेजस्वी यादव घिरे, Lalu प्रसाद बचाने के लिए आ गए। और इतना ही नहीं, तेज प्रताप यादव को भी उन्होंने तेजस्वी यादव को चक्रव्यूह से निकालने का एक अलग रास्ता अपना लिया। ये पूरी की पूरी कहानी जो है फिल्मी लगती है, लेकिन पंचनामा में इसके पीछे के इनसाइड स्टोरी को आप देख सकते हैं। एक बार फिर से पंचनामा आप देख लीजिए, आपको स्पष्ट हो जाएगा कि Bihar की राजनीति में Lalu प्रसाद की एंट्री यूं ही नहीं हुई है, उसके पीछे बड़े कारण है। और इस कारण के पीछे हरियाणा से लेकर के दिल्ली तक और दिल्ली से लेकर के Bihar तक जितनी रणनीतियां रची गई हैं और जितना फील्डिंग टाइट कर दिया है Lalu प्रसाद ने, वो आपके भी देखने लायक है। वर्तमान परिस्थिति में तो 12 घंटे के अंदर ही जिस तरह से Lalu प्रसाद ने Bihar की राजनीति में पूरा गेम ही पलट दिया है, वो स्पष्ट नजर आता है कि परिवार और पार्टी को टूटता हुआ देख करके Lalu प्रसाद ने एक ही तीर से कई निशाने साधे हैं और सारे निशाने लगभग सटीक बैठ रहे हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।